शहर में डाली गई सीवर लाइन की गुणवत्ता को लेकर अनेक स्थानों पर विवाद का कारण बनता रहा है। विगत एक माह पूर्व ही वार्ड 16 में घरों की निकासी का जल एवं सेप्टिक टैंकों के बेस्ट को सीवर लाइन से जोड़ा गया है, लेकिन एक माह बाद ही ये जल निकासी के कनेक्शन चैम्बर लीकेज होने के कारण वार्ड के नागरिकों को कष्टदायी सिद्ध हो रहे हैं। गलियों में पानी भरकर बदबू एवं बीमारियों को आमंत्रण दे रहा है। वार्ड के निवासी अनिल भार्गव, राजेश गोंडल, राजेंद्र अग्रवाल ने बताया कि आज 10 दिन से चैम्बर का पानी रिसाव होकर सड़क भर रहा है। नगर पालिका के मैट को भी इसकी जानकारी है, लेकिन कोई उचित व्यवस्था नहीं की जा रही है। वहीं नालियों में कनेक्शन के पाइपों में भी पॉलिथीन आदि के कारण पानी रुक जाता है। वार्डवासियों ने जवाबदार अधिकारियों से चैम्बर मरम्मत कर जल निकासी सुचारू करने की मांग की है।
नगर में डाली गई सीवर लाइन के ड्रेनेज सिस्टम को लेकर कई विवाद समय समय पर आते रहे हैं। अभी हाल ही में वार्ड नंबर सोलह दुबे कॉलोनी में विगत लगभग एक माह पूर्व सीवर लाइन को ड्रेनेज सिस्टम से जोड़ा गया है, लेकिन गुणवत्ता की कमी होने के कारण मात्र एक माह में ही सीवर लाइन के चैम्बर लीकेज हो गए हैं। सड़कों पर पानी बह रहा है और कनेक्शन जोड़ने के लिए जो मोटे पाइप डाले गए थे, नालियों में कम स्थान होने के कारण जरा में ही पॉलीथीन वगैरह से जाम लग जाता है। पूरी बस्ती में दुर्गंध है और ये बीमारियों का आमंत्रण है। मैं हमारे ज़िले के जवाबदार प्रशासनिक अधिकारियों से ये उम्मीद करता हूँ कि इस व्यवस्था को देखकर उचित कार्रवाई करने का कष्ट करेंगे। अनिल भार्गव, दुबे कॉलोनी निवासी।